Hi friends, PK studio Kota में एक बार फिर से आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मेरे पास है सोनी का NX100 camera. Friends, आज इस कैमरे में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस रेजुलेशन पे अपनी Picture को अच्छा शूट कर सकते हैं। इस टॉपिक के ऊपर मैं आज बात करने वाला हूं और मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको किस रेजुलेशन पे और किस फॉर्मेट पे Video Shoot करना चाहिए जिससे आपको अच्छी वीडियो मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं कैमरे की डिस्प्ले पे। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो फ्रेंड्स, हम आ गए हैं वीडियो की डिस्प्ले पे। आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने कैमरा ऑलरेडी पहले से ऑन किया हुआ है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर मेन्यू प्रेस कर रहा हूँ। जैसे मैंने मेन्यू प्रेस किया, आपके सामने यहाँ पर आप देख सकते हैं कैमरा सेट आ गया है। इसके बाद हमें जाना है फॉर्मेट पे। तो यहाँ पर मैं नीचे स्क्रॉल डाउन करूंगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं रिकॉर्डिंग आउट सेट। यहाँ पर रिकॉर्डिंग आउट सेट वो आ गया। यहाँ पर जैसे मैं आ, साइड पे आ, प्रेस करता हूँ ये, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर रिकॉर्डिंग सेट इस पर कैमरा आ चुका है। और इसके बाद जैसे मैं इसको प्रेस करता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आ चुके हैं रिकॉर्डिंग सेट फॉर्मेट। यहाँ पर आप देख सकते हैं फाइल फॉर्मेट और रिकॉर्डिंग फॉर्मेट। तो आज हम इन दोनों फॉर्मेट के ऊपर ही बात करने वाले हैं। जब भी आप कोई भी Video Shoot करें तो आपको कौन सा फॉर्मेट रखना चाहिए और कौन सा नहीं रखना चाहिए और कौन सा फॉर्मेट ज़्यादा बेस्ट है, इसके ऊपर ही मैं आपको बताने वाला हूं। और मैं कौन से फॉर्मेट पे Video Shoot करता हूं वह भी मैं आपको बताने वाला हूं। तो यहां पर आप फाइल फॉर्मेट में आ जाइए। फाइल फॉर्मेट में जैसे आप ओके करने के बाद यहां पर आएंगे, आपको यहां पर देख सकते हैं ए वी सी एच डी और X A V C S H D, आपको दो फॉर्मेट देखने को मिलते हैं। यहाँ पर A V C H D जो है ये नॉर्मल फॉर्मेट है और अपने कैमरे के अकॉर्डिंग फॉर्मेट है। इसमें आपको काफ़ी अच्छी और बेहतर क्वालिटी की वीडियो मिल जाती है। लेकिन अगर आप X A V C S H D पे अगर शूट करते हैं तो आपको इसमें कार्ड भी हैवी चाहिए और जो आपकी फाइल है वो भी ज़्यादा एम बी की होती है। तो यहाँ पर जो मेरा सजेशन है, मैं A V C H D पे शूट करता हूँ और जो क्वालिटी है वो भी अच्छी आती है और बेहतर आती है। इसके बाद आपको ये A V C H D पर सिलेक्ट कर लेना है और इसी फॉर्मेट पे आपको वीडियो को शूट करना है। इसके बाद हम फॉर्मेट पे चलते हैं। इसको मैंने ओके किया। यहाँ पर आप देख सकते हैं रिकॉर्डिंग फॉर्मेट, यहाँ पर आपको बहुत सारे फॉर्मेट मिल जाते हैं। रिकॉर्डिंग फॉर्मेट पे मैं जैसे ओके करूँगा, ओके करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे फॉर्मेट आ जाते हैं। यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं 720 50 फ्रेम, एक हज़ार अस्सी पच्चीस फ्रेम। तो यहाँ पर आपको ये विशेष तौर से ध्यान रखना है कि आप A V C H D में शूट कर रहे हैं तो आपको कौन सा फ्रेम रेट लेना है। यहाँ पर जो मैं फ्रेम रेट लेता हूँ एक हज़ार अस्सी पचास पी पी एस पे इस कैमरे में वीडियो शूट करता हूँ, जो मेरे को काफ़ी अच्छी और बेहतर वीडियो यहाँ पर मिलती है। तो ये दो चीज़ें हैं जो मैंने आपको कंफर्म किया। आप इन और पे भी वीडियो शूट कर सकते हैं, लेकिन जो क्वालिटी वाली बात होती है उसी के ऊपर ये वीडियो है जो मैं शूट करता हूँ और जो मेरे को अच्छा वीडियो डिटेल वगैरह जो मिलती है वह इसी फॉर्मेट पे मिलती है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।